सो गाइज अगर आप भी मेरी तरह एक यूटूबर हैं या फिर फोटो एडिटर हैं या फिर आप फोटो एडिट करना सीख रहे हैं और आप अपने फोटो को ऐसे ही कहीं पर भी क्लिक कर लेते हैं और इसके बाद मैं अपने फोटो के बैक ग्राउंड को रिमूब करने में आती है या फिर आप अच्छी तरीके से रिमूब नहीं कर पाते हैं तो आज मैं इस वीडियो में ऐसे दो वेब साइट के बारे में बताने वाला हूं जिससे आप बहुत ही आसानी से सिर्फ एक किलिक में अपने फोटो के बैक ग्राउंड को रिमूब कर सकते हो दोस्तों यह बाद में मैं अपनी फोटो को कुछ इस तरीके से अपने थमनेल में यूज करता हूं तो दोस्तों अगर आप भी अपने फोटो के बैक ग्राउंड को रिमूब करना चाहते हैं या फिर चेंज करना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ बने रही है एंड तक और अगर इस च प्रोग ब्रॉजर अपलिकेशन को ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद यहां पर आपको सँर्ज कर लेना है रिमूब बीजी जैसे आप रिमूब भीजी सर्च करेंगे तो यहां पर सबसे पहले जो आपके सामने बैव साइड नजर आएगी सिंपल साब को उस पर क्लिक कर करेंगे और यहां पर आपके सामने ब्राउज वाला अप्शन दिखाई दे रहा है सिंपल सा आपको ब्राउज वाले अप्शन पर क्लिक कर लेना है जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे तो आपके यह फाइल मनेजर में आपको ले कर जाएगा और वहां पर आपको वह फोटो स जो background है वो बहुत ही professional तरीके से remove हो चुका है दोस्तों यहाँ पर download वाले option पर जैसे ही आप click करते हैं तो यह photo download हो जाती है और यहाँ पर मैं open करके आपको दिखा देता हूँ आप यहाँ पर देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से यह photo का जो background है वो remove हो चुका है तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने photo का background बहुत ही professional तरीके से remove कर सकते हैं और दोस्तों मैं जो दूसरी website है उसका link मैं नीचे description मैं दे दूँगा वहाँ से आप सीधे checkout कर सकते हैं जिस तरीके से इसका process है same उसका भी process है इसलिए मैं इस वीडियो में नहीं बता रहा हूं ताकि वीडियो लंबा न हो जाए तो दोस्तों आप इस तरीके से बहुत ही आसानी से अपने photo का जो background है वो remove कर सकते हो और download कर सकते हो तो अगर आपके लिए यह वीडियो थोड़ी से भी beneficial रही है तो आप इस वीडियो को like कर सकते हैं और नीचे comment में जरू बता देना कि यह वीडियो कैसी लगी और अगले किस topic पर चाहिए और अगर इस चैनल पर पहली बार बिजिट कर रहे हैं तो चैनल को subscribe करके साथ में बिल आइकन जरूर प्रेस कर दे रहा क्योंकि मैं आगे भी ऐसे यूटूब से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक लाते रहेंगे तो चलिए दोस्तों चलते हैं बाए बाए कर दो